प्रेंट्स वेलकम तो मैं चैनल आज हम ब्लाउस के उपर बटन होल कैसे बनाते हैं यह देखते हैं तो यह जो बटन होल होता है यह कोई हाथ से करता है यह मशिन के उपर जो दाब होता है वो चेंज करके करते हैं लेकिन नॉर्मल जो होता है जैसे नॉर्मल सिंपल जो मशिन होती है उसके उपर हम सिलाई का जो दाव होता है इसके उपर कैसे करना है ये मैं आपको आज दिखाती हो तो जब भी हम बलाउस के उपर ये जो बटन होल बनाएंगे तो यहाँ पर हमें जितना आपको चाहिए उतना आपको मार्किंग करना है छोटा चाहिए बड़ा यहां पर हम एक मार्किंग किया है इसके उपर हम मस्यून को रखते हैं और सबसे छोटी जो सिलाई होती है वो आपको लेनी है और उसके बाद यहां पर हमें सिलाई लगानी है अब यहां पर हमें क्या करना है जैसे सिलाई के उपर हमें दो तीन बार इसको सिलाई लगानी है अब एक ही सिलाई के उपर हमने दो तीन बार सिलाई लगाई है उसके बाद हमें कॉटरी इंच छोड़ देना है जिसे जो बटन होल हम बनाते हैं तो यहां पर हमें कॉटरी इंच छोड़ देना है और उसके साथ साथ हमें सिलाई लगानी है वापिस हम इसके उपर भी दो तीन बर सिलाई लगाते हैं यहाँ पर हमने जैसे यहाँ बी दो तीन बार सिलाई लगाई है बीच में हमने थोड़ा सा कॉटर इंच छोड़ दिया है तो यहाँ पर हमें इसको अंदर के साइड में जितने आपको चाहिए यह बटन होल उतना आपको कट करना है इस तरह से आपको ये बटन होल जितना चाहिए जैसे बड़ा बटन हो तो आप अपने हिसाफ से चोटा बटन हो तो अपने हिसाफ से इसे कट करना है तो आप यहाँ पे इस तरह से घर पे जो सिलाई की मशिन होती है उसके उपर आप ये बटन होल बना सकते हैं क्या हो जाता है, जैसे हाथ से करते हैं, तो finishing नहीं आजाती, जैसे घर पे जो नएने सिखने वाले होते हैं, तो ये कम जादा हो जाता है, तो ये ठीक से नहीं आता, या सब के पास जो बटन होल का जो दाब होता है, वो नहीं रहता, तो आप simple machine के उपर भी ये इस तरह से ये और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें. Thank you for watching this video.